जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, सूर्य हर महीने राशि बदलते हैं और इस तरह से साल भर में सभी बारह राशियों में चक्कर लगाते हैं। अब 16 जुलाई को शनिवार के दिन सूर्य का राशि परिवर्तन होने वाला है और इस बार सूर्य चंद्र की राशि कर्क राशि में प्रवेश करेंगे और अगले एक महीने तक कर्क राशि में ही रहने वाले हैं। अब कर्क राशि जो है वो चंद्र की राशि है और चंद्र चंद्रमा जो है वो सूर्य के मित्र ग्रह भी हैं। तो इसलिए मित्र की राशि में सूर्य का जाना सभी लोगों पर प्रभाव देगा। लेकिन इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए अगला एक महीना 16 जुलाई से और 17 अगस्त तक ये एक महीना आपके लिए किस तरह से होने वाला है, आपके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में सूर्य का क्या प्रभाव होगा, सूर्य जिन ग्रहों के साथ युति करेगा, जिस ग्रह के साथ भी सूर्य की युति से योग बनेगा तो उसका भी प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए विस्तार से जानते हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो सूर्य को पिता का कारक माना गया है और साथ में सूर्य जो है हमारे मान सम्मान को भी दिखाते हैं। सूर्य सरकारी नौकरी के लिए भी बहुत उत्तम माने जाते हैं। मान सम्मान को, यश प्रतिष्ठा को बढ़ाने वाले सूर्यदेव माने जाते हैं, क्योंकि ये इनको नवग्रहों में राजा की उपाधि दी गई है। और जो चंद्रमा की राशि, जो चंद्र है, वो शांति प्रिय ग्रह माने गए हैं। तो यहाँ अग्नि तत्व और जल तत्व की युति हो रही है जो महत्वपूर्ण बदलाव लेकर आएगी। और कुंभ राशि की हम बात कर रहे हैं तो कुंभ राशि के लोगों के लिए अगर आप सूर्य को देखें तो वो आपके सातवें भाव के स्वामी हैं, जो विवाह का भाव है, साझेदारी का भाव है। और अब आपके छठे भाव में आए हैं और छठा भाव होता है रोग का, प्रतिस्पर्धा का, विवाद का, कुछ बदलावों का भी भाव ये छठा भाव कहा जाता है। तो कुछ कुंभ राशि के लोगों के लिए तो कुछ मामलों में ये जो गोचर है ये बहुत अधिक अनुकूल होने वाला है। किन चीजों में? जैसे मुकदमेबाजी है उसमें बहुत अच्छा रहेगा। कुछ न्यायपालिका से जुड़े कार्य करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। टैक्स डिपार्टमेंट में हैं आप तो ऐसी सेवाओं से जुड़े लोगों के लिए ये गोचर बेहद उत्तम रहने वाला है। उत्तम रहेगा, लाभ की प्राप्ति होगी, लेकिन साथ में आपको सावधानी भी रखनी होगी।
सावधानी रखते हुए आपको कार्य करना होगा, वरना ऐसा भी हो सकता है कि चीज़ें जो हैं वो आपके ऊपर ज़्यादा भारी पड़ जाएँ, तो थोड़ा सा ध्यान आपको ज़रूर रखना है। बाकी इस दौरान सामाजिक स्तर पर आपके लिए स्थितियाँ अच्छी रहेंगी और अपने शत्रुओं पर, क्योंकि छठा भाव देखिए शत्रुओं का भाव है, अपने शत्रुओं पर आप विजय प्राप्त कर सकते हैं। आपको अपने शत्रुओं के से आगे निकलने का मौका मिल सकता है। जो जातक विदेशी कंपनी में काम करने की चाह रखते हैं, किसी मल्टीनेशनल कंपनी में आपने अप्लाई किया है या फिर आप बाहर जाना चाहते हैं, बाहर विदेश जाकर आप जॉब करना चाहते हैं और आप काफ़ी समय से ट्राई कर रहे हैं, तो आपकी ये ख्वाहिश भी पूरी हो सकती है। इस विदेशी कंपनियों से लाभ और विदेशी कंपनी में जॉब या विदेश में जाने की इच्छा पूर्ण हो सकती है आपकी। इस तरह के योग भी बड़े अच्छे बने हुए हैं। इसके साथ ही व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए अपने व्यवसाय में वृद्धि का समय है, विस्तार करने का समय है। और जो सरकारी नौकरी कर रहे हैं उनके लिए बहुत उत्तम अवधि ये साबित होगी, यानी एक महीना सत्रह अगस्त तक का आपके लिए बड़ा उत्तम रहने वाला है। आप इस दौरान अपने जूनियर्स पर अपनी अच्छी कमांड बनाए रखने में सक्षम होंगे और ये आपके व्यक्तित्व को निखारेगा। कुछ जगह आपको सावधानी भी रखनी है, सावधानी रखेंगे तो अच्छा रहेगा। जैसे एक तो स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियाँ हो सकती हैं। साथ में जो जातक प्रेम संबंध में है उन्हें इस अवधि में ज्यादा सावधानी बरतने की आवश्यकता है, क्योंकि आशा है कि आप, आशंका है कि आप अपने साथी के साथ हर बात पर बहसबाजी में बढ़ जाएँ। हर बात में बहस होगी, विवाद हो सकता है, इससे रिश्ते में मनमुटाव पैदा हो सकता है। और मन में अपने रिश्ते को लेकर अगर आप आगे ले जाने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको थोड़ा धैर्य रखना होगा और छोटी-छोटी बातों को तूल देने से बचना होगा, क्योंकि आपके अंदर ये मन में थोड़ी कुंठा पैदा कर सकते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ आपको ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। बाकी दाम्पत्य जीवन की अगर हम बात के करें तो वहाँ स्थितियाँ ठीक-ठाक बनी हुई हैं, वहाँ सामान्य स्थितियाँ दिखाई दे रही हैं। स्टूडेंट्स की अगर देखें तो छठा भाव, क्योंकि प्रतियोगिताओं का भाव भी कहा जाता है, तो प्रतियोगिता या अगर किसी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अगर आप बैठना चाहते हैं इस महीने में 17 अगस्त तक अगर आप बैठने वाले हैं तो आपको ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता होगी। ज़्यादा मेहनत ही आपको अच्छे लाभ दिला सकती है। तो आज से ही जुट जाएँ ज़्यादा मेहनत की तरफ और फोकस करें अपनी पढ़ाई पर, अगर वाकई में आपको रिजल्ट अच्छा प्राप्त करना है तो तभी जाकर आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है।
जो व्यापार करते हैं, उनके लिए वैसे तो समय ठीक है, लेकिन अगर आप किसी तरह के कर्ज लेने के बारे में सोच रहे हैं, किसी तरह का लोन लेने के बारे में सोच रहे हैं और उसके ज़रिए आपको अपने कामकाज में विस्तार करना है तो उसके लिए आपको थोड़ा सा यहाँ ध्यान ज़रूर रखना होगा, क्योंकि कर्ज लेना इस महीने में आपके लिए अच्छा नहीं बना हुआ है। तो कोशिश करें कि इस महीने आप किसी तरह का भी लोन वगैरह ना लें, उसके आगे आने वाले समय, उसके आगे आने वाले महीने में आप ले सकते हैं। जब तक सूर्य कर्क राशि में विराजमान है, तब तक आपको किसी तरह का लोन नहीं लेना चाहिए। सरकारी जॉब करने वाले लोगों के लिए सबसे अधिक लाभदायक है और ऐसे लोगों के लिए ज़्यादा अच्छा बना हुआ है जो ऐसी जगह पर बैठे हैं जहाँ आपको दो नंबर का पैसा प्राप्त होता है। उनके लिए ज़बरदस्त लाभ के योग है, साथ में सावधानी भी, सावधानी से आपको लाभ के योग बने हुए हैं। इस एक महीने के अंतराल में जब तक सूर्य देव कर्क राशि में है, कई तरह के योग बनेंगे। एक योग तो सत्रह जुलाई से ही बनेगा। अगले दिन से ही बुध भी सूर्य के साथ कर्क राशि में आ जाएँगे तो ये बुधादित्य योग जो होगा, ये बुधादित्य योग काफ़ी पावरफुल होने वाला है। तो इससे बहुत सी चीज़ें सुधरती हुई दिखाई देंगी जो सूर्य के प्रभाव में थोड़ा वृद्धि करने वाली होंगी। व्यवसायियों के लिए स्थितियाँ अच्छी निर्मित हो सकती हैं। इसके बाद यहाँ शुक्र का भी गोचर होगा इस महीने के अंत में। शुक्र के गोचर से एक बार फिर से त्रिग्रह योग बन जाएगा और त्रिग्रह योग बनेगा, साथ में लक्ष्मी नारायण योग भी बनेगा, तब भी इसके प्रभाव जो हैं ये काफ़ी अच्छे रहेंगे। सूर्य, बुध और शुक्र के साथ बैठकर बेहद अच्छे धन लाभ के योग बनाएगा। लेकिन तब तक आपको थोड़ी सी सावधानी रख के ज़रूर चलना है, कुछ उपाय करना है। उपाय बहुत उत्तम आपके लिए साबित हो सकते हैं, जो नेगेटिव चीज़ों को कम कर सकते हैं। उपाय के तौर पर आपको रविवार के दिन मंदिर में लाल कपड़ा दान करना है, या फिर गेहूँ दान करना है, या फिर गुड़ दान करना है। इस तरह के दान करने से आपको सूर्य के जो अशुभ प्रभाव हैं, उनमें कमी देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।